किसान भाइयों, गेहूं जो होता है, जब आप गेहूं का खेती करते हैं तो देखते होंगे जब गेहूं का खेत में पानी छोड़ते हैं, पहला पानी, बहुत से किसान भाई होते हैं जो गेहूं का खेती करते हैं, उसमें एक ही पानी में जो होता है खेत को तैयार करके, गेहूं का तैयार करके और गेहूं का जो बाली होता है उसे हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। और बहुत से ऐसे किसान होते हैं जहां पर पानी का जो होता है पीएच लेवल के हिसाब से बात करें तो वहाँ पर पानी का रिक्वायरमेंट ज़्यादा होता है, तो किसान भैया वहाँ पर दो पानी गेहूँ में देते हैं। तो पानी का देने का जो प्रक्रिया होता है उस पर आज बात करूंगा कि किस हिसाब से आपको खेतों में गेहूं का पानी देना चाहिए और पानी देने के बाद जो खेतों में देखते हैं पानी देने से पहले और पानी देने के बाद जो होता है gehun pila kyon hota Hai, उसकी सारी जानकारियाँ आपको इसमें मिलेगी। उसके कारण जो होता है खेती के ऊपर जो होता है कि उपज के ऊपर असर पड़ता है, अगर पीला हो जाता है उससे कैसे आप बचेंगे वो सारी जानकारी आपको इस video में मिलेगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके video को लाइक कर दे। अगर ऑल नोटिफिकेशन अभी तक आप ऑन नहीं किए हैं तो ऑल नोटिफिकेशन जो होता है वो भी ऑन कर ले, ताकि टाइम टाइम से जो video मैं अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगी। तो चलिए किसान भाइयों video स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, जब खेती करते हैं गेहूं का तो उसमें पानी देना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि गेहूं के खेती में पानी देना अति आवश्यक होता है खेती करने के लिए। तो पानी देने लगते हैं किसान भाई, तो उसका जो पीएच मान होता है, जो पीएच लेवल होता है, उसका चेक नहीं करवाने के कारण जो होता है कि बहुत किसान भाई ऐसे होते हैं जहाँ पर पानी का रिक्वायरमेंट कम होता है वहाँ पर ओवर वाटरिंग कर देते हैं या ज़्यादा पानी दे देते हैं, पर पानी का मैनेजिंग जो होता है उस प्रकार से होता नहीं पूरे खेत में। कहीं पर तो ज़्यादा पानी पड़ जाता है और कहीं पे कम पानी पड़ जाता है। इसके कारण जो होता है खेत में कि पीला पीला जो होता है पौधा होने लगता है। और भी बहुत ऐसे कारण हैं, आगे देखेंगे video में कि किस प्रकार से जो गेहूं होता है कि वो पीला होने लगता है। मान लेते हैं कि ये जो देख रहे हैं कि गेहूं का खेती है, अगर इसमें हम लोग पानी देते हैं, पानी देने के बाद क्या करेंगे कि जैसे आज हम इसमें पानी दिए और पानी दे करके छोड़ देते हैं, और ये पानी देने के बाद में जो इसका नमी होता है, मतलब जो इसमें मिट्टी जो होता है उसमें पानी का मात्रा कितना परसेंट कब तक होता है वो जानना ज़रूरी होता है, क्योंकि ज़्यादा दिन तक अगर इसमें नमी का मात्रा जो होता है बरकरार रहता है तो ये जो होता है गेहूं उसका बढ़पार जल्दी होने लगता है, क्योंकि उसके बाद जो होता है कि हम लोग इसमें फर्टिगेशन करते हैं, खाद देते हैं, तो उसमें खाद देने का प्रक्रिया जब होता है तो उसमें नमी होना ज़रूरी होता है, आवश्यक होता है। तो उस अवस्था में नमी का मात्रा जो होता है किसान भाई अपने खेत में देखते हैं कि हमारे खेत में पानी का रिक्वायरमेंट कितना है, उस हिसाब से जो होता है खेतों में पानी देते हैं। तो उस हिसाब से आप अपने खेतों में पानी लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। और किसान भाइयों, आप ये समझ रहे होंगे कि पता कैसे लगेगा कि पीला कैसे हुआ है पौधा मेरा, तो पानी लगाने के अवस्था में ही देखेंगे कि पानी लगाते समय ही उसमें क्या होता है कि पानी लगा रहे हैं और कहीं पर कम पानी पड़ने के कारण या कम पानी लगने के कारण जो होता है कि पौधा पीला होने लगता है, क्योंकि उसका ऊपर वाला जो भाग होता है, हिस्सा होता है, वो पानी से भीग जाता है और नीचे तक उतना पानी नहीं पहुंचता है। एक ये भी कारण हो सकता है। दूसरा कारण पीला होने का ये भी होता है कि अगर आप खेत में पानी डाल दिए हुए हैं और नमी जो है दो से तीन दिन तक ज़्यादा इसमें हाल होता है, मतलब ज़्यादा इसमें पैर धंसने वाली बात होता है कि मिट्टी जो होता है गीला होता है। अगर उस अवस्था में जिस समय मान लीजिए कि आज मैं खेत में पानी डाल रहा हूँ, कल और परसों या नरसों चार दिन के अंदर दोबारा अगर पानी पड़ जाता है किसी भी माध्यम से, किसान भाइयों अगर पानी कई माध्यम से खेतों में बिना चाहे पहुँच जाता है, हो सकता है कि बारिश के पानी आ जाए। अगर खेत में पानी आप छोड़ दिए हुए हैं, गेहूं का गेहूं का पौधा भी छोटा छोटा है, अगर पानी आप दे दिए हुए हैं उसके बाद फिर बारिश हो जाता है तो होता है कि, कि जल जमाव उस खेत में हो जाता है। जैसे ही आपके खेत में बारह घंटे तक या दस घंटे तक जल जमाव जैसे आपको खेत में हो गया, बारिश के पानी से हो गया या पानी पहले आप दिए हुए हैं, आप फिर बाद में बारिश हो जाता है, या पानी आप बोरवेल से दे सकते हैं या किसी भी चीज़ से पानी आप अपने खेतों में दिए हैं और फिर बारिश हो जाता है, उसके कारण जो होता है उसमें जल जमाव ज़्यादा देर तक हो जाने के कारण जो होता है पौधा जो होगा गेहूं का वो पीला होने लगता है, जिसके कारण जो होता है आपका गेहूं का में जो उपज होता है वो कम होने लगता है। तो उससे बचने के लिए बहुत से ऐसे उपाय है कि मैं अब बताने जा रहा हूं कि उससे आप बच सकते हैं कि पीला जो खेत में हो जाता है गेहूं उसको किस प्रकार से बचाया। तो कारण तो बहुत होता है पीला होने के कि कम पानी के वजह से भी जहां पर पानी नहीं पहुंचता है वहां पर नमी कम होने के कारण पीला होने लगता है, और दूसरा ओवर वाटरिंग के कारण भी पानी से जो होता है कि वो पीला होने लगता है कि ज़मीन का जो मिट्टी होता है वो ज़्यादा गीला हो जाता है, तो वहाँ से जो होता है ढंग से भोजन पौधा नहीं बना पा पाता है, इसलिए जो होता है पौधा वो पीला होने लगता है। उस, उसका कई कारण मैं बताया भी हूँ कि इतने कारण होता है। उसका एक ही उपाय है कि पानी का जो मात्रा होता है आप अपने खेतों में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि कम करें। अगर पानी का जल जमाव के खेत में हो चुका है तो जो मेड होता है, आरी होता है, उसको काट करके और दूसरे खेतों में ट्रांसफ़र करने की काम करें, या उसमें से पानी निकाल करके कहीं और जो होता है कि ट्रांसफ़र करें, और उस खेत में जो पानी होता है वो कम रखें और खेत को सुखाने का काम आप करें कि खेत में जो पानी होता है वो नॉर्मल मात्रा में ही होना चाहिए कि जितना उसका पीएच मान होना चाहिए गेहूं के लिए उतना रखना ज़रूरी होता है। तो पानी को बाहर कर देंगे तो आपका जो होगा कि गेहूं का जो पौधा होता है वो सही हो जाएगा। और इसको सही होने में किसान भाइयों कम से कम आठ से दस दिन लग सकता है, क्योंकि उसमें ओवर वाटरिंग पानी हुआ रहता है तो उसमें ज़्यादा पानी के कारण जो होता है उसमें बीमार टाइप का आपका, आपका जो पौधा होता है गेहूं होता है वो हो जाता है। तो एक हफ्ता दस दिन और पंद्रह दिन भी लग सकता है। अगर ज़्यादा दिन तक पानी जैसे कि चौबीस से अड़तालीस घंटा या छत्तीस घंटा रह जाता है तो उसमें गलने का चांस ज़्यादा होता है, क्योंकि वो जल्दी रिकवर नहीं हो पाता है। अगर होता भी हो तो बहुत ही देर हो चुका है होता है। आपका जो साइड साइड से वाले जो फसल होता है गेहूं का वो बड़ा हो जाता है और आपका फसल जो होगा वो ठमक करके धीरे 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 वो गलने लगता है। तो पानी का रिक्वायरमेंट जो होता है इस हिसाब से आप दे सकते हैं। और जैसा ही देखें कि उसमें <clears throat> पानी निकल चुका है तो उसमें जो फंगिसाइड होता है उसका स्प्रे आप अपने खेतों में कर सकते हैं और उससे जो होता है कि छुटकारा पा सकते हैं। तो ये थी आ, आज की वीडियो। ये वीडियो कैसा लगा आपको वो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।